आदरनी साथियों, आयम आदरनी बहिनों, प्रणाम, इस समय मैं सेक्टर 4 के चोराहे पर शिव शक्ति सब्जीयों फल बंदार पर खड़ा हूँ, और ये धिरनमगरी सेक्टर 4 में सब्जियों की और फलों की सबसे बड़ी दुकान है, हम दुकान के मालिक से बात करते हैं, क्या नाम है जब आपका, पुरम चंदी कटारिया है, ये हर प्रकार की सब्जी रखते हैं, और किसी भी मौसम में, जो भी सब्जी आती है, सबसे पेदे इस दुकान पर ज़रूर आ जाती है, इस में में यहाँ पर आवला भी है, चमाटर भी है, जिनके बारे में हम बात करेंगे, यहाँ पर मूली भी है, जिसके बारे में हम बात करेंगे, ये कौन-कौन सी बिमारियों में ये चीजें काम आती है, और किस प्रकार से आप ट्राक्रिल्टिक रूप से, किसी भी ऐलोपेथी दवा के बिना, इन चीजों का उप्यो कीजिए की बीमारी में किसी भी प्रकार की प्राल्ब्रम हो तो मुली का रस्त उसको ठीक कर देता है तो हम इन सब विश्यों पर बात करेंगे लेकिन आज का जो हमारा मुख्य विश्य है वो है कद्दू, कद्दू के बारे में हम सबसे पहरे बात करेंगे, मेरे पास में ये कद्दू का फल है, ये कद्दू है और इसको अमरित फल माना जाता है, इस फल में इतने गुण हैं कि दूसरा कोई भी उसका मुकाबला नहीं कर सकता है, लेकिन कई लोग इसके सोगन ले करता है और इसका सबसे बड़ा गुन है शीकल्ता देना जेडि similarly आपको शरियर्ण में बहुत जाला गर्मी है तो तो यह कद्दू का जो उपरी हिसा है डंठल इसको काट करके उपर से और कितना भी गर्मी हो कितना भी लंबा बुखार हो यह आप इसको पाओं के तल्वन में रगड़ेंगे तो आपकी सारी गर्मी निकल जाएगी और ठंड़क पहुंचेगे आपके शरेन में इसके अदावा इसके बीज वो भी बहुत ताम के हैं कद्दू ठंड़क पहुंचाने वादा होता है इसे डंठल की और से काट करके तलों पर रगड़ने से शरीर की गर्मी खत्म होती है इसके बदन की हरारत या उसका आभास दूर होता है कद्दू का रस भी सेहत के लिए बहुत फायदेबन होता है यह मुत्रवर्दक होता है और पेट समंदी गड़बडियों में भी लापकारी रहता है यह खून में शुगर जो शुगर के कारण आप लोग परेशान होते हैं यह खून में सरक्रा की मात्रा को नियंत्रित करने में सहायक होता है शुगर को कंट्रोल करने में मदद करता है और अगनाशय को भी सक्री रख करता है इसी वज़ाए से डाइबिटिस के रोगियों को कद्दू के सेवन की सला दी जाती है कद्दू के बीच भी बहुत गुंकारी होते हैं कद्दू वा इसके बीच विटामिन सी और ई आईरन, केलशियम, मेगनिशियम, फासफोरस, पोटेशियम, जिंक, प्रोटीन और फाइबर आदी के भी अच्छे स्रोत होते हैं यह बलवर्दक रगता हैं पेट साब करता है पित वाईव विकार दूर करता है और मस्तिश के लिए भी बहुत फायदेबंद होता है प्रयोगों में पाया गया है कि कद्दू के छिलके में भी एंटी बैक्टिरिया तत होता है जो संक्रमन फेदाने वाले जिवानों से रक्षा करता है इस सब्जी में पेट से देकर के दिल तक की कई बीमारियों के इलाज की क्षमता है कद्दू के जूस के भी बहुत भारी लाव हैं कद्दू का जूस विटामिन डी का बढ़िया स्रोर्थ है जो आपको किसी अन्य जूस में नहीं मिलता है आप बिना धूप में जाए भी इस जूस से अपने शरेड में विटामिन डी की पूर्चि कर सकते हैं कद्दू में विटामिन डी के अदावा कॉपर आइरन और पास्पोरस भी होता है और चैसे मैंने का जिंक जिंक का भी एक सब्चे बड़ा नेचुरल सौर्स है कद्दू यदि आपको कोरोना हो रहा है या कोरोना से आप डर रहे हैं तो आप कद्दू का सेवन नीमित रूप से करें इससे आपके शरेव में जिंक की पूर्चि हो जाएगी और आपको कोरोना नहीं होगा कद्दू के जूस में विटामिन B1, B2, B6, C और E और बीटा के रोटीन भी भरपूर मातरा में होते हैं कार्वोहइडरेट्स और प्रोटीन भी कद्दू के जूस में पाए जाते हैं हर दिन करिब आधा कब कद्दू के जूस की सदा दी जाती है कद्दू का जूस लिवर और किड्नी के लिए बहुत लाबकारी है ऐसे लोग जिने किड्नी में पत्री की समस्या है उन्हें कद्दू का जूस रोजाना तीन बार ज़रूर पीना चाहिए कद्दू के जूस में धमनियों को साफ रखने का गुण होता है जिससे दिल की बिमारियों और दिल का दोरा पढ़ने का खत्रा बहुत कम हो जाता है कद्दू के जूस में एंटी ओक्सिडेंट्स काफी जादा होते हैं जो शरीर को एर्टेरी औस्टलेरोसिस बिमारी यानि धमनियों को धड़कन होने से रोकने में बहुत कारगर है कर्दू का जूस अलसर और घेस को भी ठीक करता है इसमें किड्नी और यूनिनरी सिस्टम को व्यवस्तित रखने का गुण होता है कद्दू के जूस में एक खास गुण होता है दिमाग को शांती देना इसका यह गुण इंसॉम्निया यानि नीन ना आने की बिमारी में लाप पहुचाता है इंसॉम्निया के रोगियों को इसे शाहत के साथ पिने की सला दी जाती है कर्दू का जूस हाई ब्लड प्रेशर हाई बीपी के खत्रे को कम करता है इसमें प्रेक्टिन नाम का एक तत्व होता है जिसमें कॉलेस्ट्रोल को कम करने का गुण होता है कद्दू के जूस को शहत के साथ मिला करके पीने से शरीर को ठंड़ का एसास होता है और इस प्रकार या शरीर के तापमान को कम करने में भी मदद करता है कड़ू के जूस में प्रेगनेंट महिलाओं में होने वाली सुबह की विक्नेस और दूसरी समझ्चाओं यानि मौनिंग सिखने से छुटकारा दिलाने का गुण भी होता है कड़ू के जूस में विटामिन सी और अνन्य कई सारे मिनरल पाये जाते हैं जो शेरीर की इम्मूनिटी बढ़ाने का काम करते हैं और इस तरह से शेरीर को कई तरह से बीमारियों से बचाये रखते हैं कड्दू के जूस में एक सबसे बड़ा गुण होता है वह है इसमें बाल उगाने की क्षमता होती है कड्दू का जूस विटामिन एक की मात्रा काफी होती है इसमें जो शिरकी स्कीन को बहुत फायदा पहुंचाती है इसके अधावा इसमें पॉटेशम भी पाया जाता है जि इसके अलावा यदि वे एक चमच कलाउंजी सवेरे सवेरे खा देंगे और जो ओली ओएल और रोजमेरी मिक्स वाला ओईल है वो रेगुलर सिर में लगाएंगे तो उनके बाल नहीं उड़ेंगे उनके बाल उड़े हुए भी वापस से आ जाएंगे इसी के साथ मैं अगल